KFC, Burger King या हो McDonald, आप इन सब के स्नैक्स भूल जाएंगे जब आप ये नाश्ता खाएंगे। ये Snack बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यूनिक बनता है और बहुत ही क्रिस्पी भी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी बनाने के लिए हमें यहाँ पे काले वाले चने लेने हैं आधा cup, जिन्हें मैंने सात से आठ घंटे के लिए पानी में भिगा दिया था ताकि ये सॉफ्ट हो जाएं। इन्हें आपको भिगा के रख देना है। काले चने के बाद हम यहाँ पे मसाला तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे हम एक दरदरा सा मसाला तैयार करेंगे। हमें यहाँ पे जीरा डालना है, सौंफ डालनी है और थोड़ी सी अजवाइन डाल देनी है। इसी के साथ इसमें धनिया डाल देते हैं, साबुत दाने धनिया के, और एक अदरक का टुकड़ा डाल देते हैं छोटा सा। तीन से चार डाल देते हैं यहाँ पे लहसुन की कलियाँ, एक दो हरी मिर्ची डाल दें। इसके बाद आपको इनको ग्राइंड कर लेना है बिना पानी डाले, एकदम दरदरा सा ग्राइंड कर लें। ये हमारा बड़ा ही स्पाइसी सा मसाला तैयार हो गया है। एक छोटा चम्मच जो मसाला है वो हम निकाल लेते हैं, उसे हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। इसे आप निकाल के अलग रख दें। और इस सेम जार में ही आपको क्या करना है, इस मसाले के साथ ही चनों को पीस लेना है। इसका हमें एकदम दरदरा सा जो है पेस्ट तैयार करना है, बिल्कुल भी फाइन नहीं करें, स्मूथ नहीं करें। हल्का सा पानी डालें पीसने के लिए, बहुत ज़्यादा पानी आपको बिल्कुल नहीं डालना है, नहीं तो ये पेस्ट बन जाएगा। आप देखिए चने जो है दरदरे से पिस के तैयार हो गए हैं और जो मसाला है वो भी इसमें मिक्स हो गया है। इसके बाद हमें कॉर्नफ्लोर लेना है, दो बड़े चम्मच आपको कॉर्नफ्लोर डालना है। कॉर्नफ्लोर की जगह पे आप चाहें तो इसमें चावल का आटा डाल सकते हैं। तो सारा ये मैंने कॉर्नफ्लोर डाल दिया है, अरारोट भी ले सकते हैं आप। अच्छे से आपको इन्हें मिक्स कर लेना है। इसी के साथ हम इसमें हरा धनिया डाल देते हैं और नमक डाल देते हैं। इसके अलावा हम इसमें और कुछ नहीं डालेंगे, ऑलरेडी हमने इसमें रॉ स्पाइसेस डाल दिए हैं। अच्छे से मिला दें इसे। मिक्स करने के बाद इसे हम अलग रख देते हैं, इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। अब हम तैयार कर लेते हैं अंदर के लिए स्टफिंग। स्टफिंग के लिए मैं यहाँ पे आलू का इस्तेमाल कर रही हूँ। हमें यहाँ पे बॉयल आलू लेने हैं, आलू को उबाल के लें और इन्हें मैश कर लें, अच्छे से मैश करें। सब्जियों को डाल सकते हैं आप कद्दूकस करके। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं यहाँ पे ये मसाला जो हमने निकाला था, ये इस टाइम पे आप स्टफिंग में डाल दें, हमने स्टफिंग के लिए ही निकाला था। साथ ही में इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा Peri-peri masala डाला है, Chilli flakes डाल देते हैं। जो मसाला आप पे नहीं है, जो चीज़ आप पे नहीं है, उसे आप हटा सकते हैं। फिर साथ ही में मैंने Chaat masala डाला है ताकि इसका चटपटा फ्लेवर आए, और नमक डाल देंगे इसमें। और इसके साथ ही हरा धनिया तो ज़रूर डालें और अच्छे से मिक्स कर देते हैं। आप इस स्टफिंग में प्याज वगैरह भी डाल सकते हैं, हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद है वो ऐड कर सकते हैं। ये स्टफिंग चाहें तो आप पनीर की भी बना सकते हैं या मिक्स भी कर सकते हैं आलू और पनीर को। इसके बाद हम इसकी छोटी-छोटी टिक्कियाँ तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से।
बहुत ही ईजीली आलू की टिक्की तैयार हो जाती है। आप इसे किसी भी तरह का शेप दे सकते हैं। मैंने इन्हें थोड़ा चपटा रखा है। और ये जो काले चने की एक तरीके से जो हमने स्टफिंग बनाई थी, इसे हमें एज अ लेयर यूज़ करेंगे इसके ऊपर लगा के। अच्छे से आप इसे कोट कर दें इस लेयर को और ये पूरी तरह से स्टिक्की पे ईजिली स्टिक हो जाएगी, यानी चिपक जाएगी। बहुत ही आसानी से लग जाएगा, आप देख सकते हैं इस तरीके से। तो काले चने की लेयर हमने आलू वाली टिक्की पे लगा दी है और सारा नाश्ता आपको इसी तरह से तैयार कर लेना है। नाश्ता हमारा तैयार है फ्राई करने के लिए। आप चाहे तो इस नाश्ते को पहले से बना के रख सकते हैं, मेहमानों के लिए बना रहे हैं तो, और फ्रीजर में रख दें इतना सब प्रोसेस करने के बाद, और फिर गर्मा गर्म फ्राई कर सकते हैं। तो इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं गरम गरम तेल में। अच्छे से डीप फ्राई करेंगे और जब ये फ्राई होने लगेंगे तो इन्हें पलट देते हैं ताकि ये दोनों तरफ से फ्राई हो जाएं। इन्हें फ्राई करने में तीन से चार मिनट लगेंगे और ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाते हैं। चने की जो लेयर है आप देख सकते हैं वो एज it is लगी हुई है, बिल्कुल भी निकलेगी नहीं। और ये देखिए नाश्ता हमारा दिखने में तो और भी ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी लग रहा है। जैसे ये सारे तरफ से फ्राई हो जाए इनके बाद इन्हें निकाल लेते हैं। तो नाश्ता हमारा तैयार है, आप देख सकते हैं दिखने में ही सुपर डिलीशियस सुपर क्रंची लग रहा है ऊपर से। तो नाश्ता रेडी है। आप इसे चटनी के साथ खाएं या टोमेटो केचप के साथ खाएं, ये खाने में बहुत ही यम्मी लगता है। और सबसे बड़ी बात है कि इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही डिफरेंट है। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा क्रिस्पी भी बना है। तो एक बार आप भी इस यूनिक से नाश्ते को ज़रूर ट्राई करें, आपको भी ये बहुत पसंद आएगा। इसका टेस्ट बहुत ही अलग है। इसमें हमने काफ़ी सारा फ्लेवर दिया है, जैसे ही आप इसे खाएंगे आपके मुंह में फ्लेवर्स का ब्लास्ट होगा। ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को, आपको भी बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।